बॉर्णिंग बच्चों, आज हम लोग कर्षा पांच का जो आप लोग को हूंबब दिया था कर काम करने के लिए घर पे उस एक्सरसाइज को देखेंगे, हम लोग की कैसे सौल्व के जाता है, कैसे इसको भूग की हेल्प से हम इसको सौल्व कर सकते हैं तो पहला जो हमारा स्टेटमेंट था वो था, I am scared to go inside the zoo, परश्ण पूचा था कि ये जो सेंटेंस है, ये किस ने कहा और किस से कहा, तो इस सेंटेंस को हमें, ये हमारी वर्क बुक में दिया हुआ पार्ट है, इस सेंटेंस को हमें अपने बुक में ढूना था, बुक के चैप प्रस में ढूना है, तो ये देखिए, ये हमारी वर्क बुक है, और ये हमारी वर्क रखी है, अब हम इसी सेंटेंस को, I am scared to go inside the zoo, इसको हम ढूनेंगे, अपनी बुक में, कि ये बुक में कहा दिया है, और ये किस ने कहा है, किस से कहा है, अब हम देखेंगे जब, तो यहा नेहा शुरू करेंगे, तो यहां देखिए, ये नेहा है, नेहा कह रही है, I am scared to go inside the zoo, देखिए, वही सेंटेंस है, जो सेंटेंस आपकी वर्क बुक में दिया हुआ है, ये देखिए, वही सेंटेंस है, इसका मतलब ये सेंटेंस किस ने कहा, नेहा ने कहा, और नेहा ने य आप दूसरा सेंटेंस क्या है in the zoo some animals are kept in cages अब इसको हम डूबने के कोशिश करेंगे अपने बुक में अब यहां देखिए यहां पे जो अरुन है अरुन कह रहा है कि in the zoo some animals are kept in the cages यह वही सेंटेंस है ना बेटा जो देखो यहां लिखा हुआ है in the zoo some animals are kept in the cages इसका मतलब यह किसने कहा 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 यह क प्कू रजाउंगे डीजासु संभी सब्सक्राइग सुखल है। करें लाई-डीजासु से कहते हैं। अपने भाई अरुन से कह रही है नेहा set to अरुन अब हम four तो solve करेंगे oh my god look at the tiger कि अरे tiger को देखो अब ये line किसने कहा तूरिए आप लोग ये देखिए यहां लिखा है न look at the tiger look at the tiger मतलब tiger को देखो oh my god अब ये देखिए वही line है जो यहां लिखा हुआ है oh my god look at the tiger अब ये देखो कि ये line कौन कह रहा है ये line कौन कह रहा है नेहा कह रही है तो यहां क्या लिखेंगे हम नेहा said to अरुन अब आप लोगो समझ में आ गया होगा कि हमें ये किस तरह से solve करना है हमें यहां देखना है और फिर अपनी book में ढूंड़ना है जैसे यहां लिखा है brother look at the monkeys अब यहां हम इसको ढूंडेंगे कि हां लिखा है brother look at the monkeys कहां लिखा है ये कहां लिखा है ये monkeys वाले में जहां होगा monkeys नहीं लिखा होगा यह देखिए लिखा है brother look at the monkeys अब आपको लिखना होगा यहां कौन कह रहा है अब इसके बाद आप दूसरा sentence देखिए it's on the rock अब यह देखिए sentence कहां लिखा हुआ है it's on the rock यह कौन कह रहा है इसके बाद next sentence देखिए yes those birds are flying over the trees अब यह देखिए यह sentence कहां लिखा है yes those birds are flying over the trees अब इसको देखिए कौन कह रहा है चलिए तो बाकी हमने यहां पे solve करके आपको दिखा दिया है four sentences को कि किस तरह आपको करना है बाकी यह तीन sentences आप लोग अपनी बुक से धोड़िए और इसको solve करके भीजिए आपको